Hello everyone, welcome back to my channel. Guys, आज मैं एक अनदर skin केयर रूटीन में आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। सिर्फ skin केयर नहीं, skin care with body care मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। अगर मुझे बाहर भी जाना होता है तो मैं कुछ ये जो skin केयर है उसे फॉलो करती हूँ। skin केयर के लिए मैं सबसे पहले ये जो सीरम अप्लाई करती हूँ, वो सीरम पहले मैं अप्लाई करूँगी। ये जो सीरम है ये बहुत ही एक अच्छा सीरम है जो कि मेरे skin को बहुत ही ज़्यादा पहले से बेटर किया है और जो पिंपल है उसे भी पहले से बहुत कम किया है। ऐसा मैं नहीं बोलूँगी कि बिल्कुल चला गया है, वो पॉसिबल तो नहीं है। एक बार अगर ये चीज़ शुरू होता है तो
जो सीरम है ना, इसने मेरा जो दाग धब्बा है इसे भी बहुत ज़्यादा कम किया है और मेरे skin को ना बहुत ज़्यादा हेल्दी भी किया है पहले से ज़्यादा।
Then मैं अप्लाई करूँगी ये सनस्क्रीन। ये जो सनस्क्रीन है मैं घर पे रहती हूँ तब भी अप्लाई करती हूँ और अगर मैं बाहर जाती हूँ तब भी मैं इसे अप्लाई करती हूँ।
हम लोगों के जो skin होते हैं ना वो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हो जाते हैं, तो हम लोग जब भी बाहर जाते हैं तो हमें ना सन प्रोटेक्शन की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत हो जाती है। लेकिन बहुत बार ऐसा होता है कि सनस्क्रीन लगाने से बहुत प्रॉब्लम होते हैं, वाइट कस पड़ जाते हैं या फिर बहुत ही ज़्यादा गर्मी होता है। लेकिन ये जो सनस्क्रीन है बिल्कुल skin के अंदर एब्जॉर्ब हो जाता है, बहुत ही एक अच्छा सनस्क्रीन है।
लिप बाम के लिए मैं इस मेबलिन का बेबी लिप बाम अप्लाई करूँगी।
skin के साथ साथ ना हमारे लिप को भी बहुत ज़्यादा सन प्रोटेक्शन की ज़रूरत पड़ जाता है, लेकिन हर एक लिप बाम में सन प्रोटेक्शन नहीं होता। तो ऐसे लिप बाम चुनो जिसमें सन प्रोटेक्शन हो और आपका जो लिप हो वो प्लम्प दिखे।
हेयर के लिए मैं लॉरियल पेरिस का ये हेयर सीरम अप्लाई करूँगी। ये ना बहुत कम प्रोडक्ट लेने से ही ये काफ़ी होता है, बस इतना सा भी काफ़ी है।
जो सीरम है ना इसका नाम भी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है और इसका काम भी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है। ये जो सीरम है इसे मैं एज अ सीरम की तरह भी अप्लाई करती हूँ और ये सीरम ना मुझे सन से भी प्रोटेक्ट करता है और मुझे हीट से भी प्रोटेक्ट करता है। जब मुझे हेयर स्ट्रेटनिंग या फिर कर्लिंग करना हो तो as a heat protector serum की तरह मैं इसे यूज़ कर सकती हूँ और उससे मेरा हेयर डैमेज भी नहीं होता। मैं आईब्रोज को फिल करूँगी। मुझे आईब्रोज करना बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है क्योंकि मेरा आईब्रोज जो है वो उतना ज़्यादा अच्छा नहीं है, लेकिन मैं जब आईब्रोज करती हूँ ना फिर मुझे ना मुझे खुद को बहुत ज़्यादा प्यार हो जाता है, मुझे खुद को और ज़्यादा अच्छा लगता है, कॉन्फिडेंट लगता है। तो इसलिए मैं आईब्रोज करना कभी स्किप नहीं करती, चाहे मैं कुछ करूँ या ना करूँ।
बॉडी पर मैं इस बॉडी बटर को अप्लाई करूँगी।
मैं अपने skin का जितना ख्याल रखती हूँ, मुझे अपने बॉडी पार्ट्स जैसे हैंड हो या फिर अपने नेक, अपने लेग्स, उनसे भी मैं बहुत ज़्यादा मुझे लगाव है। मुझे अपने face की तरह ना इन्हें भी बहुत ज़्यादा पैम्पर करना अच्छा लगता है, उसे क्लीन रखना हो, उसे हाइड्रेट रखना हो, मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। इसके लिए मैं ना कभी भी अपने मॉइस्चराइज़र को स्किप नहीं करती हूँ। मैं रेगुलर विंटर हो या फिर समर हो, उस सीज़न वाइज मुझे ना अपने लोशंस अप्लाई करना या फिर बॉडी बटर्स अप्लाई करना बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। और हमारे जो skin है उन्हें भी हाइड्रेशन की ज़रूरत पड़ता है। इससे क्या होता है, हमारे skin की जो एज है वो डिले हो जाता है।
और बॉडी स्प्रे के लिए इस बॉडी मिस्ट को मैं अप्लाई करूँगी। ये है Plum body loving body mist और इसका जो फ्लेवर है वैनिला वाइब्स।
और बाय गॉड ये जो बॉडी मिस्ट है ना बहुत ज़्यादा मुझे पसंद है। और बॉडी लोशन अप्लाई करने के बाद जब मैं अपने बॉडी पर बॉडी स्प्रे अप्लाई करती हूँ, इसका जो लॉन्ग लास्टिंग पावर है ना वो और ज़्यादा बढ़ जाता है। बॉडी और face की तरह मैं अपने नाखूनों का भी बहुत ज़्यादा ख्याल रखती हूँ। तो मैं आज इसे क्लीन करके नेल पॉलिश अप्लाई करूँगी और नेल पॉलिश के लिए मैंने दो कलर चूज़ किया है। रेड वाला है फेसेस कनाडा का रॉयल रूबी और एक है एल एटीन का न्यूड शेड है one six one. Nail polish को रिमूव करने के लिए मैं ये कॉटन रिमूवर यूज़ करूँगी। ये ना बहुत ही अच्छा कॉटन रिमूवर है और इसका एमआरपी भी ज़्यादा नहीं, ट्वेंटी रुपीज़ में आ जाता है। इसमें ना एक जेल टाइप का आता है जो कि हमारे नाखून को ना बिल्कुल ड्राई नहीं करता, हमारे जो नाखून है उसे मॉइस्चराइज भी करता है। क्लीन करने के बाद ना मैं मॉइस्चराइज़र लेके अपने हाथों पर अप्लाई करती हूँ ताकि हमारे नाखूनों से जो गंदगी मैंने निकाला फिर ड्राई हो गया था तो मॉइस्चराइज़र से उसे मैंने पहले हाइड्रेट कर दिया। देन मैं इसके ऊपर नेल पॉलिश अप्लाई करूँगी। और नेल पॉलिश के लिए ना मैंने अप्लाई किया है फेसेस कनाडा का रेड नेल पॉलिश। मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है ये वाला कलर और इसका कलर भी बहुत ज़्यादा अच्छा है। सेम चीज़ मैं अपने पैरों पे भी अप्लाई करूँगी और मैंने क्लीन कर लिया है अपने पैरों के नाखूनों को और उस पर मैं नेल पॉलिश अप्लाई करूँगी। सब कुछ पैम्पर करने के बाद ना एक रिलैक्स फील होता है, देख सकते हैं कि कितना अच्छा लग रहा है।
आई होप कि ये वाला वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कर देना और मेरे चैनल पे इस तरीके का और भी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, आज के लिए टाटा।